हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर आपके साथ एक नई वीडियो लेकर। आज मैं आपको बताऊंगी मुंह की बदबू हम कैसे दूर करें। जी हाँ, बहुत से लोग मुंह की बदबू से परेशान रहते हैं। अगर आपके मुंह से बदबू आ रही है तो ना तो कोई आपके पास बैठना पसंद करता है और ना ही आपसे बात करना। तो आज मैं कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगी जिससे आपकी ये समस्या ख़त्म हो जाएगी। मुंह से बदबू आने के क्या कारण हो सकते हैं, पहले तो आपको ये भी जानना ज़रूरी है। आपकी पाचन क्रिया हो सकता है गड़बड़ हो, इससे भी मुंह की बदबू आती है क्योंकि आंतों में खाना सड़ने लगता है तो ये बदबू का कारण बन जाता है। कब्ज में भी मुंह से दुर्गंध आ, आने का कारण हो सकती है। इसके अलावा दांतों की सड़न, पायरिया या फिर दांतों और मसूड़ों की किसी बीमारियों के चलते भी मुंह से बदबू आ सकती है। पहले तो ये सबसे ज़रूरी है कि आप अपने दांतों को दिन में दो बार अच्छे से ब्रश करिए, अपने दांतों की सफाई अच्छे से करिए। टंग क्लीनर से जीभ को साफ़ करना भी ज़रूरी है। खाने पीने की वजह से जीभ पर एक परत जमती है जो बदबू का कारण बन सकती है। दांत की बदबू का इलाज कराने से पहले ये भी तय कर लें कि बदबू का कारण कहीं कोई बीमारी तो नहीं है, वरना उपाय से आपकी बदबू तो कम हो जाएगी लेकिन दांत खराब होने के हो सकते हैं। जिस बीमारी को रोका जा सकता था वो बढ़ जाएगी। अब मैं आपको बताऊंगी मुंह की बदबू दूर करने के कुछ घरेलू नुस्खे, जैसे कि ग्रीन टी। ग्रीन टी के इस्तेमाल से मुंह की बदबू को कम किया जा सकता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल कंपोनेंट होते हैं जिससे दुर्गंध दूर हो जाती है। खूब पानी पिएं। जी हाँ, पानी पीने से भी मुंह फ्रेश बना रहता है और दांतों में फंसे खाने के तत्व निकल जाते हैं, जिससे मुंह में खाना सड़ता नहीं है। मुंह बार बार साफ हो जाता है हो जाता है जिससे दुर्गंध नहीं आती है। अनार के छिलके को पानी में उबालकर उस पानी से कुल्ला करने से मुंह की बदबू दूर होती है। सूखा धनिया भी एक अच्छा माउथ फ्रेशनर है। इसे मुंह में रखकर चबाने से भी मुंह की दुर्गंध दूर होती है। तुलसी की पत्तियां, जी हाँ, तुलसी की पत्ती चबाने से भी मुंह की बदबू दूर होती है। और जैसे कुछ मुंह में कोई घाव हो तो उसमें भी तुलसी के पत्ते बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। सरसों का तेल, सरसों का तेल और नमक हर रोज़ दिन में एक बार सरसों के तेल में चुटकी भर नमक मिलाकर मसूड़ों की मसाज करने से मसूड़े स्वस्थ रहते हैं और बदबू पनपने का खतरा भी कम हो जाता है।
लौंग, सौंफ और इलायची। मुंह में लौंग रख कर चूसने से बदबू तो कम होती है, साथ ही दांतों की दर्द से भी छुटकारा मिलता है। सौंफ चबाने से भी मुंह की बदबू दूर होती है। इलायची को भी मुंह में रखकर चबाने से मुंह की बदबू दूर होती है। अमरूद की पत्तियाँ, जी हाँ, अमरूद की पत्तियों को पानी में उबालकर उससे कुल्ला करने से भी मुंह की बदबू दूर होती है। फिटकिरी के पानी के कुल्ले, जी हाँ, फिटकिरी के फिटकिरी को हल्का सा पानी में डाल के गुनगुना करो, फिर उससे कुल्ला करिए, उससे भी आपके दांतों का जो दर्द है वो भी कम होगा और मुंह की बदबू भी दूर होगी। तो आज की जानकारी बस इतना ही। मेरे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करिए। अब मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी आपके साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।